गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में संगम युग अर्थात संगम साहित्य, प्रथम संगम, द्वितीय संगम, तृतीय संगम, इन सब के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके, और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं संगम युग। ऐतिहासिक युग के प्रारंभ में दक्षिण भारत का क्रमबद्ध इतिहास हमें जिस साहित्य से ज्ञात होता है उसे संगम साहित्य कहा जाता है। संगम साहित्य से पहले हमें कोई भी महत्वपूर्ण ग्रंथ दक्षिण भारत से प्राप्त नहीं होता है। इस प्रकार सुदूर दक्षिण के प्रारंभिक इतिहास का मुख्य साधन संगम साहित्य ही है। संगम शब्द का अर्थ, संगम शब्द का अर्थ परिषद अथवा गोष्ठी होता है जिनमें तमिल कवि एवं विद्वान एकत्र होते थे। कवियों और विद्वानों की परिषद के लिए संगम नाम का प्रयोग सर्वप्रथम सातवीं शताब्दी के प्रारंभ में शैव संत नयनवार जो हैं तिरु, तिरूनाबुक्करशु इसने किया था। तिरूनाबुक्करशु का जो अन्य नाम है अप्पार भी मिलता है। प्रत्येक कवि अथवा लेखक अपनी रचनाओं को संगम के समक्ष प्रस्तुत करता था तथा इसकी स्वीकृति प्राप्त हो जाने के बाद ही किसी भी रचना का प्रकाशन संभव था। परंपरा के अनुसार अति प्राचीन समय में पाण्ड्य राजाओं के संरक्षण में कुल तीन संगम आयोजित किए गए, जिनमें संकलित साहित्य को ही संगम साहित्य की संज्ञा प्रदान की जाती है। यह साहित्य तमिल भाषा में लिखा गया। तो संगम साहित्य कौन सी भाषा में लिखा गया है? तमिल भाषा में। इन संगमों का विवरण इस प्रकार से है। प्रथम संगम, इसका आयोजन पांड्यों की राजधानी, प्राचीन राजधानी मदुरा, जो अब समुद्र में विलीन हो गई है, में हुआ था। इसकी अध्यक्षता अगस्त्य ऋषि ने की थी। इन्हीं को दक्षिण में आर्य सभ्यता के प्रचार का श्रेय प्रदान किया जाता है। इस संगम में कुल पाँच सौ उनचास सदस्य सम्मिलित हुए। चार हजार चार सौ निन्यानवे लेखकों ने इसमें अपनी रचनाएं प्रस्तुत करके उनके प्रकाशन की अनुमति प्राप्त की। यह संगम जिसे पाण्ड्य वंश के नवासी राजाओं ने संरक्षण प्रदान किया था, चार हजार सौ वर्षों तक चला। इस संगम द्वारा संकलित महत्वपूर्ण ग्रंथ अकटियम अगस्त्यम परिपा परि-पादल, तो अकटियम परि-पादल, मदुनारे मुदुकुरुकु तथा कलरी आविरे थे। दुर्भाग्यवश इनमें से कोई भी संप्रति उपलब्ध नहीं है।
द्वितीय संगम, इसका आयोजन कपाटपुरम्, जिसे अलवाई भी कहा गया है, में किया गया। इसकी अध्यक्षता का श्रेय भी अगस्त्य को ही दिया गया है। इसमें कुल उनचास सदस्य सम्मिलित हुए तथा उनसठ पांड्य शासकों का इसे संरक्षण मिला। परंपरा के अनुसार सैंतीस सौ कवियों ने यहाँ अपनी रचनाओं के प्रकाशन की अनुमति प्राप्त की तथा यह संगम इतनी ही अवधि तक अबाध गति से चलता रहा। इस संगम द्वारा संकलित ग्रंथों में एक एकमात्र तोल्काप्पियम् ही अवशिष्ट है। यह तमिल व्याकरण ग्रंथ है। इसकी रचना का श्रेय अगस्त्य ऋषि के शिष्य तोल्कापियर को दिया जाता है। ऐसी मान्यता है कि प्राचीन मदुरा के समान द्वितीय संगम का केंद्र कपाटपुरम् भी समुद्र में विलीन हो गया। अब देखिएगा तृतीय संगम। ऐसा माना जाता है कि पांड्य राजाओं की राजधानी मदुरा में एक संगम का आयोजन किया गया था, जो तीसरा संगम था। इसमें संकलित कविताएँ आज भी उपलब्ध हैं। इनकी संख्या उनचास थी तथा इसने चार सौ उनचास कवियों को उनकी रचनाओं के प्रकाशन की अनुमति प्रदान की गई थी। यह संगम, जिसे उनचास पांड्य राजाओं का संरक्षण प्राप्त था, 1850 वर्षों तक लगातार चला। इसकी अध्यक्षता नक्कीरर ने की थी। तो तृतीय संगम है, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? नक्कीरर ने। इस संगम द्वारा संकलित उत्कृष्ट रचनाएँ नेदुन्थोकै, कुरुन्थोकै, नत्रिनई, एन्कुरुन्नूरु, पदित्रुप्पट, नूत्रैम्बथु, परि-पादल, कूथु, वरि, पेरिसे तथा सित्रिसे हैं। यद्यपि इनमें से अधिकांश ग्रंथ नष्ट हो गए हैं, फिर भी आज जो भी तमिल साहित्य बचा हुआ है वह इसी संगम से संबंधित है। तोल्काप्पियम् सहित तीसरे संगम के अवशिष्ट सभी ग्रंथों का संपादन तिन्नेनल्ली की साउथ इंडिया शैव सिद्धांत पब्लिशिंग सोसाइटी के द्वारा किया गया है। उपलब्ध संगम साहित्य का विभाजन तीन भागों में किया जा सकता है। देखिएगा, पहला क्या है? पुत्तु पातु, पुथु पत्थु पातु। यह दस संक्षिप्त पदों का संग्रह है। इनके नाम तिरु मुरु गात्रु पदे, पोरुनरु पद, सिरुमानारुपदे, पेरुम्बानारु पदे, मुलेपाटु, मदुरई काची, नेडुनलवाडे, कुरिंजी पाठ, पट्टिनपाले तथा मलैपडु हैकाद्रम हैं। इनमें दो नक्कीरर, दो रुद्रनकनार तथा बाद के छह क्रमशः मरुथनार, कन्नियार, नथपयनार, कपिलर और कोशिकनार नामक कवियों द्वारा रचित हैं। इन पदों में चोल शासक करिकाल तथा पांड्य शासक नेदुनजेलियन के विवरण भी मिलते हैं। इन पदों का समय द्वितीय शताब्दी ईस्वी के लगभग का है। इत्थुतोके, इसमें आठ कविताएं हैं। नणिर अर्थात नत्रिनई, कुरुथाक, एगुरुनूरु, पदिरपत्तु, परि-पादल, कलितोगे, अहनानूर तथा पुरुनानूरु। इनमें संगम युगीन राजाओं की नामावली के साथ साथ उस समय के जनजीवन तथा आचार विचार का विवरण भी प्राप्त होता है। ये प्राचीनतम तमिल साहित्य की सर्वोत्कृष्ट रचनाएं हैं। इनमें कुल दो हज़ार दो सौ उन्यासी से भी अधिक कविताएं हैं, जो चार सौ तिहत्तर कविताओं कवियों द्वारा रचित है। <coughs> सॉरी। पदीन नेकली कनकू में अठारह लघु कविताओं का संग्रह है, जो भी उपदेशात्मक, जो सभी उपदेशात्मक हैं। नालई नानमणि कडिगे इन्नारपदु इनिय नारपदु कारनारपटु कलवली नारपटु एंतिगमपटु एंदी णयम्बदु तिणै मालयम्बु तिणै मालेनी नूरम्बु कन कनिले कुरल तिरिकडुम आसार कोवे पलमोली शिरुमंच मूलम मुदु मोलिकांजी तथा एलादी। इनमें तिरुवल्लुवर का कुराल सर्वोत्कृष्ट है। इसे तमिल साहित्य का एक आधारभूत ग्रंथ माना जाता है। इसके विषय त्रिवर्ग, आचार शास्त्र, राजनीति, आर्थिक जीवन एवं प्रणय से संबंधित हैं। इसका रचयिता कौटिल्य, मनु, कात्यायन आदि के विचार से, विचारों से प्रभावित लगता है। इनमें कुल 133 खंड हैं। नीलकंठ शास्त्री से ईस्वी सन की पांचवी शताब्दी में रखते हैं। और तीसरा भाग आता है पद्दिनेन किल कनकू। संगम युग में महाकाव्यों की भी रचना की गई थी। यद्यपि ये ग्रंथ संगम साहित्य के अंतर्गत नहीं आते, तथापि इनसे तत्कालीन जनजीवन के विषय में अच्छी जानकारी प्राप्त हो जाती है। इस काल के पांच प्रसिद्ध महाकाव्य निम्नलिखित हैं: शिल्प्पदिकारम्, मणिमेखलै, जीवकचिन्तामणि, वलयपति तथा कुण्डलकेशि। ठीक है, इनमें प्रथम तीन ही उपलब्ध हैं। कौन कौन से? शिल्प्पदिकारम्, मणिमेखलै और जीवक चिंतामणि। इनका हमने अलग से भी वीडियो बनाया है, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं। इनके बारे में और भी विस्तृत तौर से हमने समझाया है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने संगमकालीन साहित्य के बारे में जानकारी प्राप्त की। इस वीडियो से एक आधा क्वेश्चन आपको पक्का एग्जाम में मिलेगा, तो आप वीडियो को बार बार देखें, ध्यान से पढ़ें, सुनें और याद करें। ठीक है, इसी प्रकार से बने रहें यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे।